नमस्ते, मैं ujjwala महाराष्ट्र पुणे से। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं मेरा Adenium का ये मदर प्लांट है, देखिए, और ये इसके जो हमने कटिंग्स लगाई थी वो है। ये वीडियो, दोनों वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी, आप उन्हें ज़रूर देखिएगा। अभी एक महीना हो गया है और Adenium में ये आप देख रहे हैं ये ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, छोटे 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 ये।
बालकनी में आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी इसलिए मैंने इसका साउंड बंद कर लिया है। तो चलिए हमारे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज हम इस वीडियो में Adenium को fungus से कैसे बचा सकते हैं इस बारे में बात करने वाले हैं। आप तो जानते ही हैं Adenium का सर्दियाँ dormancy पीरियड होता है, और लेकिन मैंने इस प्लांट को पहले ही काट दिया था, पहले ही इसकी pruning कर ली थी क्योंकि मेरा प्लांट बहुत बड़ा हो गया था और ऊपर से की है मैंने, आप वो वीडियो देखिएगा आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन फिर बाद में मेरे ध्यान में आया कि ऊपर की तरफ से fungus होनी स्टार्ट हो गई है। मैंने हाथ लगाया तो वो ऐसे ढीली ढीली सी मुझे इसकी स्टेम लगी, तो मैंने इसको और नीचे से काट दिया, तो इसकी हाइट बहुत कम हो गई है। और फिर इसको fungus से बचाने के लिए मैंने क्या किया इसके बारे में मैं आज बताने वाली हूँ। इस दौरान इसको ज़्यादा खाद या फिर ज़्यादा पानी नहीं दिया जाता, और अगर ज़्यादा पानी दे दिया तो उसी की वजह से इसके जड़ों में या फिर इसके कोडेक्स में fungus हो सकती है या फिर स्टेम को भी वो लग लग सकती है, root rot हो सकता है। तो इसको बचाने के लिए आज मैंने ऐसी चीज़ मिलाई है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वो पूरी तरह से नेचुरल है, एक पेस्टिसाइड फंजीसाइड के साथ साथ कम मात्रा में फर्टिलाइज़र का भी काम करती है, और वो चीज़ है ये राख, जिसे wood ash भी कहा जाता है। Wood ash हमारे पौधे के मिट्टी में मिलाने पर fungus दूर हो सकती है। ये आप देख सकते हैं पंद्रह दिन पहले मैंने इसमें wood ash डाली थी, अभी भी मिट्टी गीली है, मैंने उस वक्त इसमें पानी डाला था। आप देख सकते हैं कितनी हाथ को ये मिट्टी गीली लग रही है। तो इसका इफ़ेक्ट मुझे अच्छा लगा, इसलिए ये मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। देखिए, आप तो जानते ही हैं Adenium को ग्रो करने के लिए एसिडिक सॉइल बिल्कुल पसंद नहीं होती है, तो मिट्टी में एसिडिक इफ़ेक्ट कम करने का काम भी ये राख कर लेती है। इसका मतलब है कि पीएच की लेवल सही करती है। वैसे तो Adenium को सैंडी सॉइल में ही लगाया जाता है, मगर बाकी किसी पौधे की मिट्टी अगर जड़ों के पास सख्त हो गई हो तो उसको खुला करने का काम भी ये राख करती है, जिससे कि जड़ें आसानी से पानी और खाद को सक कर सकें। बारिश के दिनों में जो पौधे की मिट्टी में ग्रीन मॉस हो जाती है उसके लिए आप राख का इस्तेमाल कर सकते हैं, और राख से पौधे को कैल्शियम भी मिलता है। तो इतने फ़ायदे ये राख हमारी करती है। इसको पंद्रह दिन में एक बार ऐसा आधा चम्मच आप अगर Adenium के पौधे के मिट्टी के ऊपर डाल देंगे तो इससे fungus दूर हो जाएगी।
और आप ये जो देख रहे हैं, जो हमने कटिंग लगाई थी, आपने वीडियो में देखा होगा, इन कटिंग को मैंने प्लास्टिक के पेपर से ऐसे ढक के रखा था। तो जब पाँच छः दिन हो गए मैंने इसको खोला पानी देने के लिए, तो इसके स्टेम पे सब ऐसी वाइट वाइट फंगस जमा हो गई थी। तो मैंने वो प्लास्टिक का पेपर निकाल दिया और ठीक से देखा तो वो फंगस गीलापन होने की वजह से जमा हो गई थी। तो मैंने उस पर भी राख को छिड़क दिया था। आप ये देख रहे हैं, ये जो वाइट वाइट दिख रहा है, मैंने तो पानी भी ज़्यादा नहीं डाला था, लेकिन फिर भी वो फंगस हो गई थी, तो मैंने उस पर राख छिड़क दी है। आप फंगस तो नहीं दिखाई दे रहा है अभी, लेकिन राख के ये जो वाइट वाइट निशान है वो दिख रहे हैं। तो इसी प्रकार से Adenium में ही नहीं, आप किसी भी dormancy में जो पौधे होते हैं dormancy पीरियड में, उनके मिट्टी में अगर ऐसी राख छिड़क देंगे तो उनसे फंगस दूर हो जाएगी, उनमें फंगस नहीं लगेगी और हमारा पौधा स्वस्थ हो जाएगा। तो कैसे लगा आपको ये वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और राख का इस्तेमाल कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्ते।